रीवा जो बनारस घाट के पास स्थित एक चौल में अकेली अपने दो साल के बेटे के साथ रहती। एक दिन उसके दरवाजे पे रात के समय एक घायल व्यक्ति आता और उस रात के बाद रीवा की जिंदगी बदलने लगती और उसकी जिंदगी में एक नया मोड़ आता। बनारस के रीवा घाट की गलियों में चौल में एक छोटी सी भाड़े वाली कोठी में रीवा रहती थी, जो शादीशुदा थी, जो शादीशुदा होकर भी अकेले ही जीवन यापन करती, अपने दो साल के बेटे शांतनु के साथ कर रही थी। रात के करीब एक बज रहे थे। रीवा को प्यास लगी। रीवा अपने बिस्तर पर अपने बेटे शांतनु को सुला रही थी। ये देखते ही किचन की तरफ पानी पीने के लिए जाने लगती। रीवा जैसे ही पानी पीने लगी, अभी एक घूंट ही रीवा के गले से नीचे उतरा था कि पानी तभी रीवा के घर के दरवाजे पे खटखट की आवाज की दस्तक होती। रीवा मन ही मन में सोचती कि इतनी रात को कौन हो सकता है, छोड़ो, गलती से किसी ने बजा दिया होगा। रीवा पानी पीकर अपने कमरे में जाने लगती, तभी फिर से दरवाजे पे खटपट की आवाज सुनाई देती। रीवा कुछ देर रुक जाती, यह सोचकर कि पता नहीं इतनी रात को कौन होगा, कहीं चोर न हो, फिर मैं मुसीबत में पड़ जाऊंगी। रीवा यही सब सोचती रहती, लेकिन दरवाजे पे बार-बार खटखट हो रहा था। बहुत देर तक दरवाजा लगातार खटखटाते रहने पे रीवा मन में सोचती कि कहीं शायद किसी को मेरी मदद की जरूरत हो, और रीवा अपने चेहरे को दुपट्टे से ढक लेती और दरवाजा खोल देती। जैसे ही दरवाजा खटाक से खुलता, वैसे ही एक नौजवान हट्टा-कट्टा लड़का रीवा के घर के अंदर घुस जाता। रीवा उस लड़के पे चिल्लाती है, तुम कौन हो और मेरे घर में क्यों घुसे आ रहे हो, और ये क्या तुम्हारे पैर में इतना खून क्यों बह रहा है, तुम्हारे पैर में गोली लगी है, किसने गोली मारी, क्यों पुलिस तुम्हारे गोली मारी है, तुम क्या चोर हो या फिर क्रिमिनल? रीवा ने इतने सारे सवाल एक ही सांस में पूछे। नौजवान लड़के ने रीवा से कहा, अभी बस चुप रहो, तुम्हारे सारे सवालों का जवाब मैं दे दूंगा, अभी जितना कहता हूँ उतना कर दो, प्लीज मुझे तुम्हारी मदद की जरूरत है। रीवा डरती हुई बोलो, क्या करूं, तुम्हारा जो भी नाम है, डरने की जरूरत नहीं है, मैं तुम्हारे साथ कुछ भी गलत नहीं करूंगा, मुझे अभी गर्म पानी की जरूरत है और एक धारदार चाकू ला दो।
जल्दी से, वरना मेरे पाँव में इन्फेक्शन फैल जाएगा। रीवा उस नौजवान से कहती है कि मैं अभी लेकर आई, तुम यहीं आराम से बैठो। रीवा जल्दी जल्दी किचन में जाकर गर्म पानी करती है और किचन के यूज के ही चाकू को गर्म करके साफ कर लेती है। गर्म पानी के पतीले और चाकू को लेकर उस नौजवान लड़के के पास आ जाती है। नौजवान लड़का रीवा के हाथ से चाकू लेकर अपने पैर में लगी गोली को निकालने की कोशिश करने लगता है, पर दर्द ज्यादा होने की वजह से वो ऐसा नहीं कर पाता। रीवा उस नौजवान को तकलीफ में देखती है तो उसका दर्द रीवा से देखा नहीं जाता और उस लड़के से कहती है, क्या मैं मदद करूं? रीवा की तरफ देखते हुए वह लड़का कहता है, हाँ कर दो, और सुनो, जैसा मैं बताता हूँ वैसा ही करो। चाकू के नुकीले हिस्से की तरफ से गोली लगे हुए स्थान से अंदर के आधे भाग तक ले जाओ। अगर मैं चिल्लाऊं भी तो तुम नहीं रुकना और एक ही झटके में गोली को फेंक देना। नौजवान लड़के की बात सुनकर रीवा अपना सर हिलाते हुए अपने काम में लग जाती है। रीवा बहुत ही मजबूती से चाकू पकड़कर गोली को एक ही बार में निकाल देती है। गोली निकलते वक्त वो लड़का बहुत जोर से चिल्लाता है, पर उसके चिल्लाने से पहले ही रीवा उस नौजवान के मुंह पे अपना हाथ जोर से दबाते हुए रख देती है। उसकी चीख बाहर नहीं आती। रीवा जल्दी जल्दी गर्म पानी से सिकाई करके अपने ही एक दुपट्टे से गोली लगे हुए स्थान पे बांध देती है। रीवा उसको पहले से राहत में देखती है। वो अच्छा महसूस कर रहा था और अपनी आंखें मूंदने की कोशिश कर रहा था। तभी रीवा जल्दी से किचन में जाती है और फटाफट दूध में हल्दी मिलाकर गर्म करके हल्दी वाला दूध बनाती है और उसे पिलाने के लिए ले आती है। रीवा उस लड़के के पास आती है तो देखती है वो लड़का सो गया। रीवा उसको हिलाते हुए उठाती है, उठो उठो, ये दूध पी लो। उस नौजवान की नींद भरी आंखें रीवा की मीठी आवाज से खुल जाती है और अपने मन में सोचने लगता है, मैंने तो कभी भी दूध नहीं पिया, बस वोडका के साथ अपनी रातें गुजारी है। लड़का चुपचाप रहता है। रीवा उसको चुपचाप देखती हुई पूछती है, क्या सोच रहे हो? हल्दी वाला दूध पी लो, दर्द से आराम मिलेगा। और तुम्हारा नाम क्या है? रीवा उसे दूध देते हुए उसका नाम पूछती है। नरेंद्र, नरेंद्र नाम है मेरा, और तुम्हारा नाम क्या है? नरेंद्र की बात सुनते ही रीवा इधर उधर देखने में लग जाती है।
और सोचने लग जाती है, बताऊं या ना बताऊं। रीवा को इधर उधर देखते हुए नरेंद्र हंसकर कहने लगता है, इधर उधर नाम है तुम्हारा? नहीं नहीं, रीवा नाम है मेरा। नरेंद्र दूध पीते पीते रीवा की तरफ देखता है और कहता है, बहुत ही प्यारा नाम है रीवा। वैसे तुम घर में भी अपना चेहरा छुपा के रखती हो क्या? नरेंद्र के प्रश्नों का बिना उत्तर दिए ही कहती है, तुम यहीं सो जाओ और सुबह होने से पहले ही मैं उठा दूंगी, तुम यहाँ से चले जाना, मैं अपने कमरे में सोने जा रही हूँ। रीवा अपने कमरे में जाकर सो जाती है। नरेंद्र वहीं हॉल में लेट जाता है और एक दो घंटे आराम करके वहां से निकलने के लिए उठता है। तभी रीवा का ख्याल मन में आता है और नरेंद्र सोचता है, रीवा को उठाकर कह देता हूँ कि मैं अब जा रहा हूँ। नरेंद्र रीवा के कमरे की तरफ बढ़ता है। जैसे ही रीवा के कमरे में पहुंचता है, रीवा पर नरेंद्र की नजर पड़ती है। नरेंद्र की नजर बस रीवा को निहारते ही रहती है। खिड़की से चांद की रोशनी आती हुई रीवा का चेहरा चांद से भी ज्यादा खूबसूरत रोशनी के लिए रौनक दमकती हसीन लाली को चुराता हुआ, जो भी रीवा की खूबसूरत चांद से चेहरे का दीदार कर ले वो रीवा का दीवाना ही हो जाए। थोड़ी देर के लिए नरेंद्र भी रीवा के खूबसूरत चेहरे को देखते ही अपना सब कुछ भूल गया, पर शरीर पे लगे जख्म की वजह से नरेंद्र को रीवा के ख्यालों से बाहर निकाल दिया। फिर नरेंद्र देखता है कि एक छोटा सा मासूम बच्चा रीवा के बगल में सोया हुआ है। नरेंद्र दोनों को नजर भर देखकर चुपचाप बिना कुछ रीवा से बोले दरवाजे से धीरे खोलकर चला जाता है। नरेंद्र अपने ठिकाने पे पहुंचता है जहां नरेंद्र की हर रात गुजरती थी। गुलाबो गुलाबो बनारस के एक मशहूर कोठे वाली है जिसकी सुंदरता का दीवाना सभी कोठे पे आने वाले मर्द होते हैं, जो सिर्फ नरेंद्र का ख्याल रखती है। नरेंद्र की आहट पाते ही गुलाबो नरेंद्र के करीब आती है और कहने लगती है, कहाँ था सारी रात, मुझे कितना फिक्र हुई, तुम नहीं आए, कम से कम बताकर तो जाते। जहाँ भी जाना हो पता है ना कि मैं तुम्हारे बिना मुझे नींद नहीं आती। नरेंद्र अपने पैर के जख्म को दिखाते हुए गुलाबों के कमरों की तरफ आगे बढ़ जाता है। नरेंद्र गुलाबों के कमरों में जाकर मखमली बेड पे लेट जाता है। गुलाबों भी आकर नरेंद्र के बगल में बैठ जाती है। वह उनके पैर का घाव देखकर परेशान हो जाती है और गुलाबो नरेंद्र से पूछने लगती है, बताओ ना सारी रात कहाँ थे और तुम्हारे पैर में गोली कैसे लगी? नरेंद्र गुलाबो की बात को टालता हुए कहता है, तुम्हें तो पता है ना इस धंधे में कभी भी मुझे कुछ भी हो सकता है, और अब मुझे सोने दो, मुझे अब आराम की ज़रूरत है। नरेंद्र कुछ ही देर बाद नींद के आगोश में चला जाता है। गुलाबो वहीं नरेंद्र के पास बैठकर नरेंद्र को निहारने लगती है और मन ही मन सोचती है, बस कुछ दिन और इंतजार के लम्हे बाकी है, उसके बाद नरेंद्र सिर्फ मेरा होगा, सिर्फ मेरा। कोठे की मालकिन रेशमा बाई गुलाबो को आवाज देती है, गुलाबो, अरे ओ गुलाबो कहाँ हो? गुलाबो झट से बेड से उठती आवाज लगाती है, आई ताई। गुलाबो रेशमा बाई को प्यार से ताई बुलाती थी। जी ताई कहिए, इतनी सुबह क्या काम आ गया है जो मुझे बुला रही हो? अरे गुलाबो, तू तो है कि बस नरेंद्र के चक्कर में रहती है और सारे ग्राहकों को तेरी ही खूबसूरती चाहिए। आखिर कब तक चलेगा इस तरह अपना धंधा पानी? गुलाबो ठुमकती हुई बोलती है, ताई पिछले रविवार को ही पूरे पचास हजार रुपये दिए थे ना नरेंद्र बाबू ने, फिर इतनी जल्दी काहे मांग रही हो पैसे? तुम्हारे कहने के मुताबिक नरेंद्र बाबू ने उनसे भी ज्यादा पैसे दिए थे। देख गुलाबो, तू नरेंद्र बाबू के चक्कर में न पड़। तू सोचती है कि नरेंद्र तेरे साथ शादी करेगा, ऐसा कुछ नहीं होगा। नरेंद्र के झूठे प्रेम से बाहर निकल गुलाबो, वो तुझसे प्यार नहीं करता। ताई आप नरेंद्र बाबू के बारे में ऐसी बातें ना करो, तुमको पैसा चाहिए तो मैं दिला दूंगी। अच्छा अच्छा ठीक है, अभी मेरी बातें तुमको खराब लग रही हैं। जब नरेंद्र तुमको खुद कहेगा कि मुझे शादी नहीं करनी है तब देख लेना, तुम खुद ही नरेंद्र की शिकायत करते रोते रोते मेरे पास आओगी, तब ना कहना कि हमने तुमको समझाया नहीं था। रेशमा बाई की बातें सुनकर गुलाबो उदास होकर अपने कमरे में चली जाती है। उधर रीवा की नींद आंख खुलते ही वह झट से उठकर कमरे के बाहर आती है नरेंद्र को जगाने के लिए, पर रीवा देखती है कि नरेंद्र जा चुका है। रीवा मन ही मन सोचती है, चलो अच्छा हुआ नरेंद्र उजाला होने से पहले ही चला गया। रीवा अपने घर के कामों में लग जाती है। जल्दी जल्दी सारा काम करके अपने बेटे शांतनु के पास आती है। रीवा अपने बेटे को प्यार से सावन बुलाती है। रीवा बोलती है, सावन बेटे उठ जा, मेरे प्यारे सावन। सावन थोड़ी ही देर के बाद उठ जाता है और रीवा शांतनु का मुंह हाथ धोकर साफ कर दूध का डब्बा देती है पीने के लिए। शांतनु को भी भूख लगी होती है। शांतनु थोड़ी ही देर में दूध का भरा बोतल खाली कर देता है और वहीं बैठकर खेलने लग जाता है। रीवा हर रोज की तरह अपने हाथों ही से बनाई हुई खिलौनों को रीवा घाट पे बेचने के लिए अपनी दुकान की तरफ अपना चेहरा दुपट्टे से ढककर शांतनु को गोद में लिए चल देती है। रीवा घाट पे पहुंचते ही सभी जानने वाले रीवा से पूछने लगते हैं, आ गई बेटी, चल अब जल्दी से दुकान खोल ले। हाँ जानकी काकी, और आपके लिए लड्डू भी लाई हूँ, पूरे शुद्ध देसी घी से बनाई हूँ, लो खा लो। सच में रीवा बेटिया, तेरे हाथों में तो जादू है, तेरे हाथ के जिसने खाए लड्डू कोई भी नहीं बना सकता, इसीलिए तो कहता हूँ तू अपना एक ढाबा खोल ले। ना रामू काका, अभी नहीं, जब सावन बड़ा हो जाएगा तब, अभी सावन छोटा है, इसकी देखभाल भी तो करनी है, और वैसे भी हाथों से बनाई खिलौनों से घर का खर्च आराम से निकल जाता है। अच्छा अच्छा ठीक है बिटिया, तू अपना काम देख ले और ला शांतनु को तब तक मैं घुमा दूं। रीवा अपनी गुजर बसर के लिए हर रोज सुबह दस बजे आती और दोपहर के तीन बजे तक अपने खिलौनों की दुकान बंद कर अपने घर चली जाती। आज भी रीवा तीन बजे दुकान बंद कर अपने घर पे आ गई। घर का दरवाजा खुलते ही रीवा को किसी मोबाइल पे कॉल आने का रिंग सुनाई दिया। अरे मेरे घर में किसका फोन बज रहा है? रीवा इधर उधर देखने लगती है। तभी सावन नीचे जमीन पे कुर्सी के नीचे से मोबाइल लाता है और पटक पटक कर खेलने लगता है। रीवा सावन से मोबाइल मांगने लगती है। सावन जितना ही मोबाइल की रिंगटोन बजाता है उतना ही ज़्यादा पटकने लगता है और मोबाइल टूट जाता है। मोबाइल के टूटने से रिंग नहीं बजती और सावन जोर जोर से रोने लगता है। रीवा सावन को चुप कराने लगती है और मन ही मन में सोचती है, शायद यह मोबाइल नरेंद्र का है, अगर वो मोबाइल लेने आया तो मैं क्या बोलूँगी। रीवा मन ही मन चिंतित होने लगती है, अगर मैंने अच्छे से देखकर मोबाइल हटा लिया होता तो मोबाइल सावन के हाथों से ना टूटता। नरेंद्र देर तक सोता रहता है। तभी गुलाबो नरेंद्र को आवाज़ देकर उठाने लगती है। नरेंद्र उठते ही अपना मोबाइल फ़ोन पॉकेट में देखता है, नहीं मिलने पे गुलाबो के कमरे में ढूंढने लगता है, पर कमरे में भी नहीं मिलता है। नरेंद्र गुलाबो को अपना आवाज़ लगाता है, गुलाबो गुलाबो, तुमने मेरा मोबाइल फ़ोन देखा नहीं क्या? मैंने तो नहीं देखा, तुमने ही तो कहा है कि मेरा मोबाइल फ़ोन गलती से भी मत छूना, तो मैं भला कैसे जानूं कि तुम्हारा फ़ोन कहाँ है। अच्छा अच्छा ठीक है, कोई बात नहीं। नरेंद्र मन ही मन सोचने लगता है, शायद मेरा मोबाइल फ़ोन रीवा के घर पे छूट गया हो, अब तो रात का इंतजार होना करना बाकी है रीवा के घर जाने के लिए। गुलाबो नरेंद्र को हिलाती हुई, नरेंद्र कहाँ खो गए हो, मैं तुम्हारे लिए खाना लगा दूँ?
नहीं गुलाबो, उसकी कोई ज़रूरत नहीं है, मुझे अभी जाना होगा, मैं बाहर खाना खा लूँगा, अब जाता हूँ और रात को आऊँगा। हाँ नरेंद्र, मैं इंतज़ार करूँगी रात होने का। रात के करीब दस बज रहे थे। रीवा अपने घर का दरवाज़ा बंद करके सावन को सुलाने लग जाती है। थोड़ी देर बाद सावन सो जाता है। रीवा की आंख भी लग जाती है। रात के ग्यारह बज रहे थे। तभी नरेंद्र रीवा के पक्के घर के आकर दरवाजा को धीरे से बजाने लगता है। रीवा की नींद खुल जाती है। रीवा सावन को सोया देखकर दरवाजे के पास जाती है और धीमे से आवाज में पूछती है, कौन है? मैं नरेंद्र, कल रात आया था तुम्हारे घर, मेरे पैर में गोली लगी थी और तुमने मेरी मदद भी की थी। रीवा दरवाजा खोलते हुए पूछती है, अब क्यों आए हो? पहले अंदर तो आने दीजिए रीवा जी, फिर बताता हूँ। रीवा नरेंद्र को अपने घर के अंदर आने देती है। मेरा मोबाइल फ़ोन छूट गया था, वही लेने आया हूँ। रीवा घबराई सी आवाज़ में बोलती है, मुझे माफ़ करे। अरे रीवा जी, माफ़ी क्यों नहीं, आपका मोबाइल फ़ोन मेरे बेटे से खेलते वक्त टूट गया, मैं कल ही नया मोबाइल फ़ोन खरीद कर आपको दे दूंगी। नहीं नहीं रीवा जी, इसकी कोई ज़रूरत नहीं है, मैं खुद ही नया मोबाइल फ़ोन ले लूँगा, बस उस मोबाइल का सिम दे दीजिए। जी ज़रूर, अभी लाती हूँ। रीवा नरेंद्र को मोबाइल का सिम देते हुए पूछती है, अब आपके पैर का जख्म कैसा है? नरेंद्र मुस्कुराते हुए, जी अब पहले से ठीक है, और आप घर में अकेली ही रहती हैं, आपके हस्बैंड कहाँ हैं, आपके साथ नहीं रहते? हाँ मैं अकेली ही रहती हूँ और मेरे हस्बैंड मेरे साथ नहीं रहते। क्योंकि वो आपके साथ क्यों नहीं रहते? आप क्यों अपने खूबसूरत चेहरे को ढककर क्यों रखती हैं? आपको कैसे पता कि मेरा चेहरा खूबसूरत है? कल रात जब आपको बताने आया कि मैं जा रहा हूँ तो आपके चेहरे पे खिड़की से चांद की रोशनी पड़ रही थी। उस रोशनी में आपका चेहरा बहुत ही खूबसूरत लग रहा था। मुझे माफ़ कीजिए, मैंने बगैर आपकी इजाज़त के आपको देख लिया। अगर आप बुरा ना माने तो आप अपने चेहरे पे दुपट्टा हटा सकती है और खुली हवा में खुलकर सांस ले सकती है। क्या करूं नरेंद्र बाबू, मेरा भी मन करता है बिना चेहरे ढककर जिंदगी गुजारूं, पर रीवा एक अनकही कई जिंदगी बन गई है। ऐसी जिंदगी जिसने अपने सपनों के साथ अपने रिश्तों की पहचान भी मिटा दी, साथ रह गई। वो बस मनहूस काली रात मेरा खूबसूरत चेहरा ही मेरे सारे अरमानों का दुश्मन बन गया।
नरेंद्र रीवा की तरफ देखते हुए कहता है, जी मैं समझा नहीं, आप क्या कहना चाहती है? रीवा मायूस होकर नरेंद्र से बोलती है, अच्छा नरेंद्र बाबू, समझने की कोशिश न करें, वैसे भी पुराने जख्मों की यादों को ताज़ा करना नहीं चाहती, मैं खुश हूँ अपने सावन के साथ। रीवा के मायूस चेहरे को देखकर नरेंद्र बाबू से रहा नहीं गया। ऐसा लगा जैसे उनके साथ ये सब कुछ हुआ हो, पर उनको इस बात की खबर भी नहीं थी। नरेंद्र रीवा से पूछता है, रीवा जी क्या हुआ आपके साथ, आप मुझे बताएं, शायद मैं आपकी मदद कर सकूं। आपकी बातें सुनकर ऐसा लगता है जैसे ये सब मेरे साथ हुआ है, ये सारे जख्म आपके मेरे जख्म से मेल खाते हैं। रहने दे बाबू, आप मेरी मदद नहीं कर सकेंगे। मैंने कोशिश की, कई दफ़ा मदद की, लेकिन कोई भी नहीं कर सका। और एक बात और, आज के बाद दोबारा यहाँ न आना। अगर गलती से भी चोल वालों की नज़र आप पे पड़ जाएगी तो हजारों सवालों का जवाब देना होगा। मुझे बड़ी मुश्किल से यहाँ पे अपना घर ठिकाना बना पाई हूँ, वरना इस दुनिया में कौन भला एक अकेली औरत को अच्छे से रहने देता है। रीवा की बात सुनते ही नरेंद्र की आवाज़ में भारीपन आ जाता है और नरेंद्र की आंखों में आंसू झरझर बहने लगते हैं। और नरेंद्र बोलता है, देखो रीवा, मैं तुम्हारी बीती कहानी नहीं जानता, लेकिन पता नहीं क्यों मैं तुम्हारी मदद करना चाहता हूँ। बस एक इंसान होने के नाते तुम्हें खुलकर जीने का हक दिलाना चाहता हूँ, क्योंकि कल तुमने भी मेरी मदद की एक इंसानियत होने के नाते, और अब मैं आपके लिए कुछ करना चाहता हूँ। वो कल रात की मदद के बदले मदद करना चाहता हूँ। नरेंद्र की बात सुनते ही रीवा बोल पड़ती है, आज हमने पहली बार किसी मर्द को अनजान औरत के लिए आंसू बहाते देखा है। हाँ रीवा, तुमने बिल्कुल सच ही कहा, पर मेरे आंसू दिखावे के बिल्कुल नहीं हैं। आज कितने वर्षों बाद मेरी आंखों से अनायास आंसू निकल आए और दिल को सुकून जैसा महसूस हुआ। पर कोई बात नहीं रीवा, अगर मेरी ज़रूरत पड़े तो ये लो मेरा कॉन्टैक्ट नंबर, बस एक बार इस नंबर पे कॉल कर देना, नरेंद्र आपकी खातिरदारी में हाजिर हो जाएगा। रीवा नरेंद्र के हाथों से कॉन्टैक्ट नंबर लेते हुए कहती है, पर मेरे पास तो मोबाइल ही नहीं है, फिर मैं क्या करूंगी कॉन्टैक्ट नंबर को लेकर। नरेंद्र रीवा के कमरे की तरफ बढ़ता है। रुको नरेंद्र, कहाँ जा रहे हो? बस एक बार शांतनु को देख लूं, उसके बाद मैं खुद ही यहाँ से चला जाऊंगा। रीवा नरेंद्र को रोक नहीं पाती है। नरेंद्र शांतनु को पास आकर उसे निहारता है और फिर शांतनु के माथे पे प्यार से चुंबन करता है। रीवा से बिना कुछ बोले ही चला जाता है। नरेंद्र के जाते ही रीवा अपने घर का दरवाजा बंद कर सोने चली जाती है। नरेंद्र अपने ठिकाने पे गुलाबों के पास पहुंचता है। गुलाबों सज धज कर तैयार रहती है नरेंद्र के ही इंतजार में। गुलाबो नरेंद्र के करीब आकर बैठ जाती है और कहने लगती है, कहाँ गए थे बाबू, आज बड़ी देर कर दी आने में, पर कोई बात नहीं, आए तो सही। नरेंद्र गुलाबो को अपने पास से हाथ पकड़कर दूर करता हुआ कहता है, प्लीज गुलाबो, मुझे आज की रात अकेले ही रहने दो। गुलाबो के चेहरे पे उदासी छा जाती है, ऐसा क्यों बोल रहे हो बाबू, इससे पहले तो कभी भी तुमने मुझसे इस तरह की बातें नहीं कही। अगले दिन नरेंद्र दो मोबाइल खरीदता है, एक रीवा के लिए और एक अपने लिए। नरेंद्र रीवा के खूबसूरत चेहरे को याद करने लगता है और मन ही मन में सोचता है, चांद से भी खूबसूरत चेहरे के दीदार के लिए अब तो रात के होने का इंतजार करना होगा। रात के करीब दस बज रहे थे। रीवा सावन को अपने कमरे में साथ लिए लोरी गाकर सुला रही थी। लोरी गाते गाते रीवा को नरेंद्र का ख्याल आने लगता है। अपने ख्यालों से नरेंद्र को दूर करना चाहती है। रीवा अपने ख्यालों से नरेंद्र को बाहर नहीं निकाल पाती और बार बार रीवा नरेंद्र के बारे में सोचने लगती है। रीवा मन ही मन सोचती है, ये मुझे क्या हो रहा है, मैं नरेंद्र के बारे में क्यों सोच रही हूँ। रीवा नरेंद्र के बारे में सोचते सोचते अपने कमरे से बाहर आ जाती है और बाहर आते ही घर के दरवाजे पे किसी के होने की आहट मालूम पड़ती है। रीवा अपने चेहरे को दुपट्टे से छुपा लेती है और बिना पूछे ही दरवाजे खोल देती है। तुम तुम्हें मना किया था ना कि यहाँ नहीं आना है, फिर क्यों आए हो? तुम क्यों नहीं जानते अगर किसी ने तुम्हें यहाँ देख लिया तो मुझे बहुत परेशानी हो सकती है। मैंने सोचा शायद तुम मेरा इंतजार कर रही होगी, इसीलिए चला आया मिलने। तुमने आज बिना पूछे ही दरवाज़ा क्यों खोल दिया? बिना पूछे कभी भी दरवाज़ा मत खोलना। नरेंद्र रीवा से कहता है। रीवा हिचकिचाते हुए, वो मुझे लगा कि तुम होगे इसीलिए खोल दिया। नरेंद्र अपने होठों पे मुस्कान लाता हुआ, इसका मतलब मैं सही हूँ, तुम भी मुझे याद कर रही थी। रीवा, मैं तुमसे कुछ कहना चाहती हूँ। हाँ नरेंद्र कहो, क्या बात कहनी है? ये अपना खूबसूरत चेहरे को कम से कम मेरे सामने तो तुम ढक कर मत रखो। इन खूबसूरत चेहरे को थोड़ी सी आज़ादी तो दो, तब देखो कैसे तुम्हारे हसीन होठों पे खुशियां हंसी बनकर खिलखिलाकर बाहर आती है। तो फिर खुद को आईने में देखो, तुम खुद में भी बहुत अच्छा महसूस करोगे। नरेंद्र की बात सुनकर रीवा अपने चेहरे से दुपट्टा हटा लेती है और खुद को नरेंद्र के सामने महफूज महसूस करती है। नरेंद्र एक आईना लाकर रीवा को देता है। रीवा, अब खुद को देखो, इस आईने में तुम कितनी खूबसूरत लग रही हो। रीवा खुद को आईने में निहारने लगती है। तभी रीवा की नजर नरेंद्र की तरफ पड़ती है। नरेंद्र रीवा को निहारे जा रहा था। नरेंद्र को इस तरह निहारते देख रीवा की नजर शर्म से झुक जाती है। नरेंद्र रीवा को शर्माते देख नरेंद्र से बातें करने लगते हैं। ये लो रीवा, तुम्हारे लिए इस मोबाइल में मेरा नंबर सेव है, तुम जब चाहो मुझे कॉल कर सकती हो। रीवा नरेंद्र से इनकार करते हुए नरेंद्र से कहती है, मैं कैसे ले सकती हूँ और मुझे मोबाइल फोन की जरूरत ही क्या, मेरा कोई रिश्तेदार नहीं है जिससे मैं बात करूँ। नरेंद्र मैं नहीं ले सकती। नरेंद्र रीवा को समझाते हुए कहता है, ये जरूरी नहीं होता कि रिश्तेदार हो तभी मोबाइल फोन रखे, ये फोन तुम अपनी जरूरत के लिए रखो, जब भी जरूरत पड़े तो फोन करके अपनी मदद के लिए बुला लेना। रीवा मायूस होकर नरेंद्र से कहती है, मेरी जिंदगी एक अनकहे रिश्तों के साथ जुड़ गई है जो खत्म होकर भी मेरे साथ काले साए की तरह रहती है, जिससे मैं चाहकर भी दूर नहीं जा पाती। अच्छा नरेंद्र, तुम भी तो अपने बारे में बताओ, तुम्हारी भी तो फैमिली होगी, अपनी फैमिली के बारे में बताओ और तुम क्या करते हो ये सब भी बताओ। हाँ रीवा, मेरी फैमिली बहुत प्यारी थी। हम सब हमारी फैमिली में मेरी माँ, एक छोटी बहन और एक छोटा भाई बहुत खुश थे। उनमें भाई थाने का बहुत ही ईमानदार सब इंस्पेक्टर था, पर हमारी ईमानदारी में ही कुछ नामी रईसों को रास नहीं आई। मैं उनके कंधों में रुकावट का कारण बन जाता था। फिर एक दिन हमारी खुशियों को काला ग्रहण लग गया, जब कुछ एक ही झटके में सब कुछ खत्म हो गया। मैंने पहले बहुत कोशिश की कि इन दरिंदों को कानून के सहारे सजा दिलवाऊं, पर यह मुमकिन नहीं हो सका। उल्टे मुझ पे ही आरोप लगाकर केस फाइल कर दिया गया। फिर मैं खुद ही अपना बदला लेना शुरू कर दिया। बस एक ही मेरा दुश्मन बच गया है, नकुल। बस मैं नकुल को मार दूंगा तो मेरा बदला पूरा हो जाएगा, फिर खुद को कानून के हवाले कर दूंगा।
फिर चाहे मुझे मौत की सजा मिल जाए, मैं खुशी खुशी सजा को स्वीकार कर लूंगा। नकुल का नाम सुनकर रीवा के पैरों तले जमीन ही खिसक जाती है। उसकी आंखों से झरझर आंसू गिरने लगते हैं और वो नरेंद्र से पूछती है, नरेंद्र तुम नकुल को कैसे जानते हो? क्यों रीवा, नकुल से तुम्हारा क्या वास्ता? नरेंद्र तुम नकुल से मेरा वास्ता पूछ रहे हो और उसी ने तो हमारी जिंदगी को गुमनामी के रास्ते पे लाकर खड़ा कर दिया है। रीवा तुम क्या कहना चाहती हो, अच्छे से बताओ। नरेंद्र तुम सुनना चाहते हो मेरी जिंदगी की अनकही कहानी तो सुनो। नरेंद्र मैं माधोपट्टी जौनपुर गांव में रहती थी। अपने भैया के साथ हम दोनों बहुत खुश थे और मेरी पढ़ाई भी उस छोटे से गांव में बहुत ही अच्छे से चल रही थी। तितलियों जैसे बागों में उड़ना, अपनी सखी सहेलियों के साथ खूब हंसी ठिठोली करना, फिर बागों में आम चुराकर भाग जाना, बहुत ही शरारत भरा मिजाज था हमारा। चंचलता तो कूट कूट कर भरी थी मुझे में और सबकी चहेती बन चुकी थी। मेरे कॉलेज में फेयरवेल पार्टी की परफॉर्मेंस होने वाली थी। सभी लड़कियां ने अपनी अपनी कला के प्रति भाग लिया और मैंने भी नृत्य कला ने भाग ले लिया। उस पार्टी में मुंबई शहर के जाने माने सभी रईस आए थे। उसी में एक नौजवान 18 वर्ष का नकुल था, जो मुंबई का बहुत ही बड़ा बिजनेसमैन था। हमारे गांव के कॉलेज को हर साल वे सभी पैसों भी दिया करते थे। कॉलेज के प्रोग्रेस के लिए सभी लड़कियां अपनी अपनी कला के अच्छे से तैयारी करने में लगी थी और मैं भी खूब मेहनत कर रही थी। अच्छा नृत्य करने के लिए मैं बहुत खुश थी, पर मुझे क्या पता था मेरी जिंदगी में गम आने की शुरुआत उस दिन से होने वाली थी। जब मैं स्टेज पे नृत्य करने गई तो सभी दर्शक मेरी नृत्य को देखकर ताली बजाने लगे। उस समय हॉल तालियों की गूंज सुनाई पड़ रही थी। मैं खुद भी नृत्य पर इतना ताली बजाना सुनकर बहुत खुश हुई। मुझे देखकर तो नकुल साहब मेरे खूबसूरत चेहरे के दीवाने ही हो गए। पार्टी खत्म होने के बाद वो मुझसे मिले और मेरी बहुत तारीफ की। उन्होंने कहा, आप एक अच्छी नृत्यिका बन सकती हैं। फिर क्या, मेरे भी मन में ख्वाबों को पर मिल गए। लतिका बनने के ख्वाब में उड़ने लगी और फिर कुछ ही देर के लिए नकुल जी हमारे गांव में ठहर गए और मुझसे रोज रोज मिलना, उनके कहने पे उनके साथ घूमना फिरना, उनके साथ बातें करना बहुत ही अच्छा लगने लगा। और उन्होंने मुझसे शादी करने के लिए मेरे भैया से कहा।
भैया भी तैयार हो गए। भैया ने सोचा, चलो अच्छा है, इतना अच्छा रिश्ता खुद ही आया है तो इनकार क्यों किया जाए। और अगले हफ्ते ही हमारी शादी नकुल के साथ हो गई। अगले ही हफ्ते हमारी फ्लाइट मुंबई जाने के लिए थी। मैं अपना सामान पैक कर रही थी। नकुल जी ने मना कर दिया, बोले रहने दो, इसकी कोई ज़रूरत नहीं है, वहाँ मुंबई में सभी फैशन के कपड़े पहनते हैं। तो मैं भी उनकी बातों से खुद पर खुश हो गई और जाने के लिए तैयार होने लगी। मेरे भैया ने भी मुझे अपना आशीर्वाद देकर कहा, तुम जहाँ भी हो बहुत खुश रहना। भैया दूसरे शहर में कमाने के लिए चले गए। हम दोनों भी फ्लाइट में पकड़कर मुंबई आ गए और मुंबई एयरपोर्ट के बाहर एक बड़ी सी गाड़ी में बैठकर नकुल जी के घर पहुंचे। अभी तक सब कुछ ठीक ठाक था और अगले ही पल जब मैं गाड़ी से उतरकर घर में प्रवेश की, फिर कुछ देर के बाद घर के अंदर से दो साल का छोटा लड़का दौड़ता हुआ नकुल के पास आया और नकुल को पापा पापा पुकारने लगा। फिर नकुल ने अपनी पत्नी जूली को आवाज लगाई, जो जूली कहा, जल्दी आओ। नकुल के एक आवाज ने जूली दौड़ी चली आई और मुझे देखते ही समझ गई कि कुछ गड़बड़ है और कहने लगी, आपने फिर एक और शादी कर ली। मैं अपने साथ यह सब देखकर अंदर से बहुत डर गई थी। ये सब मेरे साथ क्या हो रहा था। मैं चुपचाप मूर्ति बनी खड़ी थी, मानो मेरा सब कुछ खत्म हो गया। मेरी दुनिया में मेरी खुशियाँ, मेरे सपने, मेरे अरमान, मेरे दिल की ख्वाहिश, नकुल के साथ जिंदगी जीने की उम्मीद, अपने प्यारा सा छोटा सा आशियाना बनाने की चाहत, एक पल में सब कुछ बर्बाद हो गया। अभी तो मेरी बर्बादी का समय शुरू ही हुआ था। मुझे इससे ही ज्यादा दर्द बड़े हादसे से गुजरना था। रीवा नरेंद्र को अपनी दर्द भरी दास्तां सुनाते सुनाते जोर से रोने लगी। नरेंद्र को रीवा की कहानी सुनकर गुस्सा भी आया और दुख भी बहुत हुआ। कहने लगा, रीवा आज जी भर के रो लो, जितना रोने का मन करे रो लो, अपने दिल के अंदर जो दर्द छुपा रखी हो वो आज इन आंसुओं के साथ बह जाने दो। नरेंद्र की बातें रीवा सुनते ही नरेंद्र के सीने से लग जाती है और बहुत जोर जोर से रोने लगती है। इतना रोती है कि नरेंद्र का कंधा भीग जाता है। नरेंद्र कहता है, बस रीवा, अब तुम्हारे रोने के दिन गए और उस नकुल के रोने के दिन आ गए। रीवा सुसक सुसक कर रोती रही। नरेंद्र, नहीं, तुम नहीं जानते, नकुल को वो बहुत ही खतरनाक है। उसके दो रूप, एक मानव और एक दानव से भी बदतर। नरेंद्र रीवा को अपने सामने करते हुए कहता है, रीवा तुम सुसक कर जब रोती हो तो एकदम छोटी सी बच्ची की तरह लगती हो। रीवा नरेंद्र की बातें सुनते ही मुस्कुरा देती है। नरेंद्र ताली बजाता हुआ, बस ऐसे ही मुस्कुराते रहो। रीवा तुम रोती हुई बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती हो। अच्छा रीवा, आगे की कहानी किसी और दिन सुना देना, अब मैं तुम्हें और रोता हुआ नहीं देख सकता। अच्छा रीवा, एक दोस्त के नाते अगर मैं तुम्हें कहीं घुमाने ले चलूं तो चलोगी? ये मुमकिन नहीं है नरेंद्र, हम एक साथ कैसे घूम सकते हैं? अगर किसी ने देख लिया तो फिर मुझे ये खोली खाली करनी होगी, फिर मैं सावन को ऐसी हालत में लेकर कहाँ जाऊंगी? मैं तुम्हारे साथ नहीं जा सकती। रीवा कुछ भी नहीं होगा, तुम और शांतनु आज शाम को तैयार होकर रावी घाट के सड़कों पे मिलना, मैं एक गाड़ी लेकर वहां रहूंगा, फिर हम साथ घूमने चलेंगे। मेरा विश्वास करो रीवा, तुम्हें मेरे साथ घूमकर बहुत अच्छा लगेगा। प्लीज रीवा, मना मत करना, और ये मोबाइल भी रखो, अब मैं चलता हूँ। रीवा हम कल शाम को मिलते हैं। नरेंद्र अपने ठिकाने रेशमा बाई के कोठे पे पहुंचता है। वहां गुलाबो नरेंद्र बाबू के इंतजार में गुस्से से मुंह बनाकर बैठी थी। गुलाबो के कमरे में नरेंद्र आते ही गुलाबो नरेंद्र पे गुस्सा करने लगती है। कहाँ थे अब तक, ये भी कोई वक्त है आने का? समय देखा है कितने हो रहे हैं? रात के दो बज गए हैं। मैं देख रही हूँ नरेंद्र, तुम्हारे रवैया कुछ दिन से बदले बदले से लग रहे हैं। पहले तो कभी ऐसा नहीं करते थे, लेकिन अब क्यों? नरेंद्र नरेंद्र मेरी तरफ देखो, मेरे सवालों का जवाब दो। नरेंद्र गुलाबो की तरफ देखता हुआ कहता है, गुलाबो तुम जैसा सोच रही हो वैसा बिल्कुल नहीं है। गुलाबो गुस्सा करती हुई, फिर क्या वजह है नरेंद्र, हर रोज इतनी देर आने की? मैं तुम्हारे बिना नहीं जीना चाहती हूँ, और पता है ना ताई का रवैया, लेकिन अब मैं तुम्हें अपना सब कुछ मान चुकी हूँ, मैं किसी और के साथ नहीं। वो कहते कहते रुक जाती है। नरेंद्र जितना जल्दी हो सके मुझे यहाँ से ले चलो, तुम्हारे बिना यहाँ मेरा दम घुटता है। नरेंद्र मैं तुम्हारे बिना नहीं जी पाऊंगी। तो गुलाबो मैंने कहा था ना तुमसे कि मुझसे कोई उम्मीद मत रखना, और तुम तो मेरे साथ जिंदगी जीने के सपने देख रही हो। मेरी रात किसी और पथ को जाती है। हाँ मैंने कहा था अगर अपने बदले का अंजाम के बाद मैं बच जाता हूँ तो अपनी जिंदगी के साथ गुजारूंगी। जिस राह पे मैं हूँ मौत मेरे साथ साथ चलती है, तो तुम उम्मीद न लगाओ गुलाबो।
नरेंद्र की बात सुनकर गुलाबो चुपचाप हो जाती है और नरेंद्र सो जाता है। अगले दिन शाम को नरेंद्र रीवा को कॉल करता है। हेलो नरेंद्र, बोलो। हाँ रीवा, तुम तैयार हो गई? हाँ नरेंद्र, बस सावन को तैयार कर रही हूँ। ठीक है रीवा, शांतनु को तैयार करो और घर से बाहर निकलते ही कॉल कर देना मुझे। हाँ ठीक है, अब रखती हूँ। रीवा सावन को तैयार करके अपने चेहरे को दुपट्टे से ढक लेती है और घर का दरवाजा लॉक कर रीवा घाट की सड़कों की तरफ चल देती है। रास्ते में रीवा नरेंद्र को कॉल कर देती है। रीवा सावन के लिए नरेंद्र के साथ गाड़ी में बैठ जाती है। नरेंद्र गाड़ी में पहले से ही शांतनु के लिए चॉकलेट और खिलौने खरीद कर लाया था। वो सभी खिलौने और चॉकलेट शांतनु को देता है। शांतनु चॉकलेट और खिलौनों के साथ गाड़ी में खेलने लगता है। नरेंद्र गाड़ी चलाता रहता है और रीवा से भी बात करता रहता है। रीवा और शांतनु को बहुत ही सुंदर सी जगह पे ले जाता है। नदी के किनारे बहती धारा की कलकल मधुर आवाज, चिड़ियों की चहचहाहट के गीत, सुंदर सुंदर फूलों से सजी वहां का सुंदर मन भावन मन लुभावन जगह। रीवा जगह को देखते ही खुश हो जाती है और अपने चेहरे को दुपट्टे से आजाद करके इधर उधर घूमने लगती है। नरेंद्र, शांतनु और रीवा तीनों ही साथ में खूब खेलते हैं और मस्ती करते हैं। शाम कब रात में बदल जाती है रीवा को इस बात का ख्याल भी नहीं होता। बहुत दिनों बाद खुले आसमान नीचे अपनी जिंदगी जी रही होती है। रीवा के मुस्कुराते हुए चेहरे को देखकर नरेंद्र बहुत ही खुश होता है और रीवा के करीब आकर कहता है, रीवा इन खुली वादियों के साथ बहुत ही अच्छी लग रही हो। नरेंद्र कहता है, ऐसे ही मुस्कुराते रहना। हाँ नरेंद्र, तुमने बिल्कुल सही कहा। आज मैंने कितनों दिनों बाद इस खुले आसमान के नीचे जिंदगी जी है। ऐसा लग रहा है जैसे मेरे पुराने दिन लौट आए हो। नरेंद्र, तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया। अगर बुरा ना मानो तो क्या मैं तुम्हारे साथ नृत्य कर सकती हूँ? रीवा की बात सुनकर नरेंद्र कहता है, मुझे तो नृत्य नहीं आता, पर तुम्हारा साथ दे सकता हूँ। रीवा नरेंद्र के पास झट से आ जाती है और उसके साथ नृत्य करने लगती है। नरेंद्र सोचता है, चलो अच्छा है, रीवा थोड़ा ही सही पर जिंदगी खुलकर जीने के लिए कदम बढ़ाया। नरेंद्र रीवा का साथ देने लगता है। रात के आठ बज गए थे। दोनों को जोर से भूख लगने लगी। रीवा अब किसी होटल में चले, बड़े जोरों की भूख लग रही है। हाँ नरेंद्र, मुझे भी भूख लग रही है, तो चलो किसी अच्छे से होटल में। तीनों ही एक अच्छे से होटल में जाते हैं। रीवा शांतनु को एक चेयर पे बिठा देती है, फिर दोनों खाना खा लेते हैं। नरेंद्र, अब ज़्यादा रात हो चुकी है, मुझे रीवा घाट की सड़क पे छोड़ देना, मैं खुद ही वहां से पैदल चली जाऊंगी। रीवा, रात बहुत ज़्यादा हो चुकी है, तुम्हें अकेले सड़क पे कैसे छोड़ के चला जाऊं? तुम फिक्र ना करो नरेंद्र, मैं चली जाऊंगी और घर पहुंचते ही कॉल कर दूंगी। नरेंद्र रीवा को रीवा घाट की सड़क पे छोड़ देता है। रीवा जल्दी जल्दी अपने कदम बढ़ाती हुई आगे बढ़ने लगती है। नरेंद्र वहीं रीवा घाट की सड़क पे रीवा के कॉल का इंतजार करने लगता है। कुछ ही देर बीत जाने पे रीवा का कॉल नहीं आता। रीवा के कॉल न आने पे नरेंद्र घबरा जाता है और रीवा के कॉल करने लगता है, पर रिंग जाती रहती है, जाती रहती है, रीवा कॉल नहीं उठा पाती। रीवा का कॉल न उठाने पे नरेंद्र बहुत बेचैन हो जाता है और उसी वक्त गाड़ी से बाहर निकलकर नरेंद्र रीवा के घर जाने वाली राह की तरफ बढ़ने लगता है। दोस्तों, आपको क्या लगता है रीवा क्यों फोन नहीं उठा रही है? क्या वो किसी अनहोनी घटना का शिकार हो गई है? आज की कहानी आपको कैसी लगी, इस कहानी के बारे में कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में घंटी को दबाकर ऑल पे कर ले ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिले। मिलती हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।